न्यूज़ चैनल्स पे आजकल घमासान चल रहा है और उसका कारण है TRP. तो आज बात करेंगे क्या है TRP, कैसे इसकी गणना की जाती है और कितना इसका महत्व है। नमस्कार, मैं हूं दीपांशु कुंवर, आप देख रहे हैं news31 Uttarakhand. तो अब सवाल उठता है कि TRP क्या है। TRP का मतलब होता है टेलीविजन रेटिंग पॉइंट, जिससे किसी भी चैनल या प्रोग्राम की लोकप्रियता का पता लगाया जाता है। जिसकी रेटिंग ज़्यादा उसकी लोकप्रियता ज़्यादा, जितना शो ज़्यादा देखा जाएगा उतनी ही वो ज़्यादा लोकप्रिय होगा। आखिर कैसे पता चलती है TRP? तो इसका पहला तरीका है पीपल्स मीटर। ये मीटर शहरों में कुछ चुनिंदा जगहों में लगाया जाता है, जिसे कनेक्ट किया जाता है सेट टॉप बॉक्स से। कितने लोग कितने समय में किस चैनल को देख रहे हैं, इस पूरे डेटा को कलेक्ट किया जाता है। और दूसरा तरीका है पिक्चर मैचिंग। इसमें लोगों द्वारा देखे गए प्रोग्राम की पिक्चर को एक हिस्से में कलेक्ट किया जाता है पीपल मीटर के थ्रू और इसे एक सैंपल की तरह कलेक्ट करते हैं, फिर डेटा को जांच कर TRP का पता लगाया जाता है। TRP की जांच आखिर करता कौन है? ये एक बड़ा सवाल है कि TRP की जांच कहां और कैसे की जाती है। TRP की जांच करती है भारत की दो बड़ी एजेंसियां। पहला है INTAM। INTAM का मतलब होता है इंडियन टेलीविजन ऑडियंस मेजरमेंट। जी हाँ, ये मुख्य एजेंसी है जो TRP चेक करती हैं। और दूसरी है DART, यानी कि दूरदर्शन ऑडियंस रिसर्च टीम। अब एक सवाल है कि TRP के बढ़ने और घटने से क्या होता है। जाहिर सी बात है, चैनल में 80% कमाई विज्ञापन से होती है। अगर TRP बढ़ेगी तो विज्ञापन ज़्यादा आएंगे और उसके रेट्स बढ़ेंगे, और TRP अगर डाउन होगी तो विज्ञापन कम आएंगे और नुकसान उठाना पड़ेगा। बहरहाल गुणवत्ता का TRP से कोई लेना देना नहीं है। हमारे अनुसार यह मात्र एक प्रायिकता है, एक अनुमान है जो कि हम हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की क्लास में पढ़ा करते थे। फिलहाल TRP मापने का यही एक सही तरीका है। कैसी लगी ये जानकारी हमें ज़रूर बताएं और देखते रहें news31 Uttarakhand.